हेलो दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel S S C and banks में। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe कर लीजिएगा, बेल आइकन को दबा लीजिएगा ताकि आपको नई नोटिफिकेशंस मिलती रहें। दोस्तों हमारे चैनल्स के ऊपर हरियाणा स्टाफ सिलेक्शंस और हरियाणा जी के, NationalgkHsscandBanks और जॉब्स की डिटेल्स आपको और बैंकिंग डिटेल्स कौन आप जब भी आपकी कोई डिमांड आती है, या वैसे भी हम बहुत सारे बैंकिंग के फॉर्म आपको बताते रहते हैं कि ये फॉर्म इस तरह से आप कर सकते हो, ये चीज़ आप ये इस तरह से कर सकते हो, आपको इनका बेनिफिट मिलता रहेगा। तो दोस्तों इसके अलावा हम आपके साथ आज जो टॉपिक शेयर करने वाले उन सबसे हटके है, लेकिन वो एक इम्पोर्टेंट टॉपिक है। तो दोस्तों ये आपका जो टॉपिक है ये है आपका पीएम किसान सम्मान निधि योजना। जी बिल्कुल, जो ये सिर्फ किसानों के लिए एक योजना है जिसका केवल एक स्टेट के लिए नहीं लेकिन ऑल इंडिया के किसानों को इसका बेनिफिट मिलेगा। तो हम आपको बताएंगे कि इसमें किसको क्या प्रॉब्लम आ रही है तो आप क्या कर सकते हो। दोस्तों इसमें आपको करना क्या है, इसमें मैं बता दूं आपको, आपकी जो ये स्कीम थी वो थी आपकी, ये थी आपकी प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना दो हज़ार उन्नीस में जो चली थी आपकी। इसमें क्या था, इसमें आपको छः हज़ार रुपये टोटल मिलते थे। जी बिल्कुल छः हज़ार रुपये, और छः हज़ार रुपये आपको तीन किस्तों में मिलते थे, दो हज़ार एक बार, दो हज़ार एक बार और फिर दो हज़ार एक बार। तो दोस्तों इसमें क्या था, अब इसमें प्रॉब्लम क्या आ रही है, बहुत से लोगों के तो रिजेक्ट हो चुके हैं, उनको तो दोबारा ही अप्लाई करने पड़ेंगे। उसके अलावा जिनकी एक किस्त आ चुकी है या दो आ चुकी है, थर्ड रुकी हुई है, या फिर सेकंड जो दूसरी है वो भी रुकी हुई है, दूसरी और तीसरी रुकी हुई है। ठीक है, मेरा कहने का मतलब जिनकी एक भी किस्त आ गई और उसके बाद अगर कोई किस्त नहीं आई है तो अब आपको इसके अंदर करना क्या है, क्योंकि दोस्तों बहुत सारा के जो अकाउंट नंबर है, किसी का अकाउंट नंबर गलत है, किसी का आधार नंबर में नाम गलत है, तो इस तरह की प्रॉब्लम्स आई हुई हैं। तो इन सभी का सॉल्यूशंस क्या रहेगा आपके पास, चलिए हम उसके बारे में बात कर लेते हैं क्या सॉल्यूशन रहेगा। दोस्तों आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है, आपको सिर्फ अपने नज़दीक के सी एस सी सेंटर में जाना है, C S C common service centre या कहें हिंदी में कहें तो जन सेवा केंद्र। आपके पास कहीं भी सी एस सी सेंटर है तो आप वहाँ पे जाना है, क्योंकि उनके पास आपकी गांव की, आपके आसपास की लिस्ट होती है जिससे आपको वो बता देंगे कि आपको के, कि अकाउंट में दिक्कत है या आपके कि जो अकाउंट में नेम है और नाम है आपका और आधार में नाम है उनमें दिक्कत है, तो आपको वो चेक करके बता देंगे। इसके लिए आपको साथ में क्या क्या लेके जाना है उसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ। आपको साथ में इसके लेके जाना है एक तो आपका आधार कार्ड, ठीक है, एक तो आधार कार्ड, और दूसरा क्या लेके जाना है, आपके अकाउंट की कॉपी, ठीक है, एक तो बैंक कॉपी, बैंक कॉपी लेके जानी है आपको, और दूसरा आधार कार्ड, ठीक है। ये दो चीजें आपको लेके जानी है। इन दोनों चीजों से आपका वो ठीक हो जाएगा और आने वाले कुछ दिनों के अंदर ही आपके पैसे हैं जो आपके अकाउंट में आ जाएंगे। दोस्तों ये सिर्फ उनके लिए है जिनकी एक कम से कम एक किस्त आ चुकी है, बाकी की नहीं आ रही है। तो आपको क्या करना है, अपने आसपास नज़दीकी किसी भी सी एस सी सेंटर में जाइएगा। सी एस सी सेंटर में जाने के बाद उनके पास लिस्ट होती है, उसमें अगर आपका नाम है तो आपको अपना आधार कार्ड और बैंक खाते की कॉपी लेके जानी है साथ के साथ में, और वहां से आपको पता चल जाएगा कि आपका के नाम गलत है या आपका अकाउंट नंबर गलत है, और आप वहां से इसको ठीक करवा सकते हो। दोस्तों आप सभी से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को इतना शेयर कर दीजिए क्योंकि ये ऑल इंडिया, जी बिल्कुल ये ऑल इंडिया के लिए काम आएगा। जो ऑल इंडिया में जो आप किसानों के लिए अगर कुछ करना चाहते हो तो कम से कम उनके लिए इतना कीजिएगा, इस वीडियो को पूरे इंडिया में फैला दीजिएगा ताकि सभी उन किसानों को इसका बेनिफिट हो सके जिनकी जो किस्तें हैं वो रुकी हुई हैं। ठीक है दोस्तों, और चैनल पर नए हो तो चैनल को subscribe कर लीजिएगा, बेल आइकन को दबा लीजिएगा क्योंकि इस तरह की वीडियोज हम बार बार डालते रहते हैं। तो दोस्तों लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, फिर मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।